चैनल के सब्सक्राइड बटन को दबाए साथ ही साथ घंटी वाले बटन को दबाए ताकि हमारी वीडियो अप्लोड होते ही आप लोग को मिल जाए वो भी एकदम फ्री आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर सागर जोतिश के अंदर आप सभी का हादिक स्वागत करता है जोतिश और कुंडली सीखने की संकला में आज हम आगे बढ़ते हुए एक नए टॉपिक को कवर करेंगे आज दोस्तों हम लोग देखेंगे कि किसी भी लगन कुंडली में जिस भी लगन की कुंडली हो जिसका लगनेश कोई भी हो तो हम किसी भी ngadle में कैसे पहरचानेंगे कि कौं से ग्रह हमारे लिए स्ब्णब ग्रह का काम कर रहे हैं या सम् ग्रह हैं तटस्ट ग्रह हैं लेकिए अपर इस्ब असुब लिखा हुआ है जो मुझे भी बहुत अजीब लगता है क्योंकि कोई ग्रह सुभी आसुब नहीं होता है नहीं कोई ग्रह मारक होता है कोई कोई ग्रह किसी को भी नुक्सान ने पहुचाना जाता है लेकिन यह हमें इसलिए लिखना पड़ता है क्योंकि सबकी कुंडलियां अलग-अलग सी हो आप से हम यह बताने की कोशिश करते हैं कि क्या वो ग्रह उस पर्ट्रिकुलर कुंडली में सुब फल दे रहा है या सम फल दे रहा है इसलिए हमने या पर सुब ग्रह असुब ग्रह और सम ग्रह की बात करी है यह उनके फलोक के आधार पर है सो आज से हम शुरू करेंगे कि हमारे पास 12 राशियां हैं 12 राशियां हैं 12 difference between 12 यह इस भरें होते हैं जो इन घरों में बैठती है और जहां लगन लिखा रहता है या एसेंडेंट एस से लिखा रहता है वो हमारा पहला घर होता है और यहां पर जो भी राश लिखी होती है एक से लिखे नौ तक उसको हम उस राशी उस लगन कुणिली का मालिक बुलते हैं वो राशियों के बारे में क्या है और वो राशियों के स्वामी ग्रह क्या है यह सब मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ है तो जो लोग भी डार्टली इस वीडियो के आए हमसे रिक्वेस्ट है कि वो तुराने वीडियो जरूर देख लें ताकि उन्हें चीज़े इसल प्रटिकुलर अपनी कुंडली जिस भी लगने की है उसमें कौन से ग्रैसुब फल दे रहे हैं कौन से शुब दे रहे हैं कौन से सब्सक्राइब तो शुरुवाद करने के लिए हम एक जामपल लेते हैं कि सपोज हमारे जो पहला घर है वहाँ पर एक नंबर रास ही है तो बाकी घरों में रास लिखने का तरीका मैंने आपको बताया था कि एंटिकुलर पाइस घड़ी कुल्टी दिशा में चलते जाए है और नंबरी में लिखते जाए है इस तरे सपोज है यह लिखा हुआ है जो वन एच टो एच लिखा है यह घर को दिनोट कर रहा है और जो नंबर सरकल में हैं घोले में हैं वो आपकी राश्यों को डिपेंट कर रहा है तो यहां परमनाला की इसमें पहला नंबर है, पहला नंबर मतलब मेश राशी, ठीक है, तो इस पूरी लगन कुंडली के मालिक, वह मेश राशी और मेश राशी का स्वामी क्रहे है, वह मंगल देवता, तो इससे हमें एक बास समझ मैं कि यह मेश लगन की कुंडली है, जिसके स्वामी हुए मंगल देवता तो अब हम देखते हैं कि मंगल देवता विरश राशी सुक्र देवता यह मैंने आपको बताया हुआ है तो कौन कौन से इसमें जो ग्रह हैं वो हमारे लिए योग का रख हैं योग का रख हैं सुब फल देने वाले हैं तो यह एक जनरल प्रडिक्शन है क्योंकि यहां पर हम कहीं ग्रहों को नहीं बैठा लेंगे हम सिर्फ यह देख रहे हैं कि राशियां जैसे जिस हिसाब से एक से लेके पूरी 12 राशियों के लिए करेंगे तो आज से शुरू करते हैं हम पहले मेश राशी के लिए तो चुकि यह मेश राशी है मेश राश के स्वामी होते हैं मंगल देवता ठीक है और यह है व्रेश राशी इसके मालिक है शुक्र देवता यह ग्रह मैं बैठाल न चंद्र देवता, सूर्य देवता फिर से बुद्य देवता शुक्र देवता, मंगल देवता फिर से गुरू देवता जुन को ब्राश्पती भी बोलते हैं और शनी देवता शनी देवता फिर गुरू देवता तो ये जो मैंने आपको गोले में लिखे ये राश्यां हैं और नाम लिखे हुए हैं वो उन पर्टिकुलर राशियों के सौमी हैं तो आप यह याद रखिएगा कि यह सब इनके स्वामी हैं यह कहां पर कोई प्लेस्मेंट नहीं है इस तरह मैं सेम फॉर्मेट का यूज करके आपको आगे भी बताता रहूंगा प्लीज बहुत ध्यान से समझेगा तो देखिए यह बन की मेस लगनी कुंडली मतलब इनके मालिक पर मंगल देता अब देखें कुंडली में तीन चीजे बहुत ध्यान देने योग के बात हैं तिन चीजों में क्या होता है कि कुछ चीज़े बहुत अच्छी है और कुछ चीज़े खरागा है कुण्डली में केंधर के घर होते हैं केंधर केंधर के घर मतलब अन्यuuuu हाउस फोर्द हाउस सेवेंध्थ हाउस और टेन्थ हाउस पहला गर चौथा गर控宏 दस्वा गर रसाफा कर यह केंद्र tá घर होता है तो कुंड्ली में केंद्र घर हमेशा गर और नवा घर फस्ट हाउस फिफ्थ हाउस और नाइंथ हाउस यह त्रिकोंड है देखिए आप अगर आप इन तीनों को जोड़ेंगे ऐसे तो एक ट्रैंगल शेफ त्रिकोंड का शेफ बनेगा इसलिए इनको त्रिकोंड के घर बोलते हैं तो कुंडली में केंदर के घर perfect और त्रिकोंड की घर फस्ट हाउस दिफ्थ हाउस और नाइंथ हाउस ये हमेशा घरों में आते हैं और bold कुंडली में एक ट्रिक्ष भाव होते हैं जिनमें जो घर आते हैं वह हमेशा अशुप फल के लिए मानने जाते हैं क्रिक भाव में कौन्स आता है था हैं detection धुश् कि इंद्र के घर फर्स्ट हाउस फूर्थ हाउस सेवन्थ हाउस और टेंथ हाउस यह सुब माने जाते हैं फिर ट्रिकोर्ड के घर फर्स्ट हाउस फिप्थ हाउस और नाइन्थ हाउस यह सुब माने जाते हैं और जो असुब हैं वो ट्रिक भाव ट्रिक भाव यह घर ट्रिक भाव इसे ट्रिक मतलब तीन होता है तीन भाव मनाते हैं छटा आठों और बारमा यह मेनली त्रिक भाव होते हैं इसलिए त्रिक मतलब तीम लेकिन हम यह जो हमारा थर्ड हाउस है यह भी ज्यादा मेहनत का घर है भाग दोड़क का घर है तो कि यह पराक्राम का घर भी है तो इसको हम पराक्राम के पॉइंट आवई से भी देखते हैं लेकिन तो कि ज्यादा मेनत घर है दोड़क भाग का घर है इसलिए हम इसको भी थोड़ा सा जोतिश में बुर्य प्रभाव के लिए जानते हैं तरिक भाव में तो 6,8,12,6,8 ट् तरिक भाव यह होगे और थर्ड आउस यह तो अब मैं आपकर लिप देता हूँ आप लिए तो यह आपका शुब है शुब है शुब भाव माने जाते हैं दोनों और यह आपके अशुब माने जाते हैं ठीक है तो आप लग याद रखेगा यह बहुत जरूरी है जानना कि जो केंद्र के भाव होते हैं वो सुब फल देने वाले होते हैं कि त्रिक भाव शुब फल देने वाले होते हैं और त्रिक भाव चाया आट-बारा तो जो हुसे से हो थर्ड हुसी खराब भर माने जाते हैं लेकिन यहां पर ही पॉइंट है कि केंद्र के घर त्रिकोड के घ तुर्व फल देने वाले होते हैं कि इसमें जो भी बेटाओ वो आपको अच्छे परिणाम देगा इसा नहीं है उन पी improving a बेट इसे और नोव यह नोज हो से ढहते हैं सो वह हम आगे देखेंगे लेकिन आप लोग को यह एक बेसिक फामूले हैं जो आपको याद रखना कि केंतर घर त्रिकुणगर अच्छे घर अच्छे चीजों में काउंट होते हैं तो चलते हैं आप अब देखते हैं अब हम सुब असुब के वारे में थोड़ा सा बात कर ल सुब होता है अभी आप ने देखा केंदर के वारे सुब होता है और एर्द भाय सुनिक आफ यह शोड़ता है कि थी क्या मुआं यह कहती है कि जो केंदर होता है केंदर के जो मालिक होते हैं उन wür uncle अस्टमेस होने का अस्टम भाव में बैठने का दोस्त नहीं रगता है ठीक है अगर जो अस्टमभाव में बैठा हुआ कोई भी ग्रह है अगर लगनेश है लगन जो आपका है वो ग्रह अस्टमभाव में आके बैठ गया है तो उसको दोस नहीं लगता है हाँ दोस नहीं लगता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि उसको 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 इफेक्ट नहीं बलकें लेता है इसलिए हम जंळ्नरल या बोलते हैं ski लगने शमेशा सुभी फल देते हैं वाकि उनकी प्लेस्मेशार्प messenger होता है वहाले हम सीखें घिर तो किसी लगने शमेशा सब विया देते हैं तो लगने शमेशा सुष फोलो की सुष ग्रहों के स्रेटी में आ जाते हैं तो पहला गहरे तो मंगल हो गया सुष अब देखें दूसरे में चलते हैं शुक्र शुक्र को भी दूराशचे अप्राप्त हैं सेकन्ड नंबर और सेविंध नंबर अब देखें ये घर बच्रप गर है पैसे के घर कुर्टूंब का घर क्वानी का घर है और ये विवाज़ का घर है ठीक है और लाइफ पार्टनर का घर है और हे डेली वेजस घर है व्यापार का अ. लेकिन बहुत लोग कि मैंने कनल में देखा है कि वह इस बात को पोधों देख लेते हैं यह कुटूंग का घर है और यह डेली वेजेस के पतनी का यह तो यह अच्छ को जाते हैं no doubt यह अच्छ है लेकिन एक थोरी चलती है हमारे जोतिस में वह है मारक ग्रहों की तो हमार तो सेकेंड हाउस और सेवंध हाउस को सामाने मारक को पद्वी राप्त है तो second household seven south के ग्रहों को समाने मारक बोलते है समाने मारक ग्रह का मतलब है कि वो ग्रह असुब फल देंगे लेकिन उनका फिर हम देखते हैं कि जो लगनेश है लगन के जो सौमी ग्रह हैं उनसे मित्रता देखनी होती है तो अगर वो उनके मित्र है तो वो सुब फल देंगे और अगर सत्रु हैं तो वो असुब फल देंगे तो यह हम सेम यही कॉंसेप्ट हम सेकंड हाउस, सेवन्थ हाउस और इलेवन्थ हाउस के लिए लगाते हैं तो हमने यहां पर देखा कि स्ट्रापूर्स में शुक्र है और स्ट्रूग्रह की लिस्ट में आपको साथ में बता दूगा सत्रु ग्रह कौन से और मित्र ग्रह कौन से हैं तो यहां पर अभी एक तो तेकंड आउस और सेवेंथ हाउस मारक की वद्विव में आते हैं और चुकि सुब या असुब फल देंगे वो डिपेंड करता है कि उनका लगनेश से क्या संब्द में मित्र हैं के सत्रु ते यहां पर लगनेश के शत्रु हैं इसलिए आज शुक्र जो है वो असुब रह की स्टेडि में आएंगे तो यहां पर हम असुब रह में लिख देते हैं अब थर्ड हूस देखते हैं यहां पर स्वामी है बुद्ध बुद्ध को जो राश्य अप्राप्त हैं जो थर्ड हाउस और जाने जाते हैं तो चुक्कि दोनों के मालिक बुद्ध है इसलिए बुद्ध यहां पर असुब रह में आएंगे फिर हम फिप्थ हाउस देखते हैं फिफ्ट हाउस त्रिकोड का घर है त्रिकोड सुब होता है और यहां पर बैटे शूर तो शूर जो है वो इससाप से हाउस मैं आपको बता दिया एडे अपने देख लिया क्योंकि दो दो रासियों वाले हैं अब यहां पर देखते हैं N97 ट्रिकोड का मालिक घर है मतलब अच्छा घर है कि मुख दो रासिया प्राप्त है नाम थाउस और एक 12 त्रिकभ़ में आता देखिए गुरू की एक रासी ट्रिकोर्ड में आई और एक त्रिक में आई तो एक अच्छी है एक खराब है तो ये सम ग्रह में आएंगे मतलब जिसके साथ जहां बैठेंगे उसके इसाथ से अपना फल देंगे और फिर देखते हैं 10th house और 11th house दोनों के मालिक है सनी 10th house के अ यहां बताएं यहां पर आपको लगनेश से इनकी मित्रता या सतुता देखनी है तो सनी और मंगल आपस में सत्रू है ठीक है तो चुकि एक केंदर में आ गया अच्छा घर है एक 11th में आया वह भी अच्छा घर है लेकिन लगनेश से सत्रूता होने के कारण ये भी सम ग्रह हमें आएंगे तो इस तरह हमने देखा कि मेस लगन की कुंडली में कौन कौन से ग्रह सूपल देंगे कौन से असूपल देंगे और कौन से संबी नेक्स वीडियो में मैं आपको दो-दो लगन कुंडलियों के बारे में बताता जाओंगों को आज पहला वीडियो इसलिए थोड़ा समय लग गया तो आप लोगों को इचीचे ध्यान रखनी है जो थेयोरी मैंने अभी इस वीडियो में बताई है वही थेयोरी समय आप सारे वीडियो में अपलाई करते रहेंगे केंद्र की घर देखेंगे त्रिक भाव देखेंगे उनका लगने से सत्रता अवं मेत्ता देखेंगे वही मैं नेक्स वीडियो में आपको एक टेबल बना दूँँगा जिसमें आपको दिख चाएगा ठीकर तो इस तरह हम मेंश लग रहें और मस रहें नमस्कार